एक employee का boss के husband के साथ affair हो जाता है इन दोनोंने एक दूसरे से बदला लिनी की कोशिश की पर यह बहुत ज़्यादा out of control हो गया Hello friends, आज मैं आपको passion ए 2012 की एक Hollywood Thriller movie explain करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग turns आते हैं और इसकी ending भी बहुत twisted है तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजिए अब बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते हैं movie स्टार्ट होती है और हम अमारी main characters Christine और Isabella को देख सकते हैं ये दोनों मिलकर एक एड पर काम कर रहे थे एक एड एजनसी में Christine और Isabella की boss है जिस एड पर ही work कर रहे थे ये दोनों को पसंद नहीं आई काम करते हो थोड़ी सी drink वेकराभी करते हैं ये दोनों एक दूसरे की अच्छी friends बन गई थी जब Christine का husband डर किया आया तो Isabella यहाँ से चली जाती है जाने से बहले Christian ने Isabella को उसका scar gift किया बाहर बहुत ही थन्ड थी और वो उसके लिए care करती थी रात में सोते वक्त Isabella को और एक ad का idea आया वो अपने assistant को घर पर बुलाती है और इस ad को shoot कर लेते है अगली दिने advertisement वो Christian को दिखाती है Christian को यह बहुत ही जादा पसन आई actual में Christian जाकर London में इसका presentation देने वाली थी पर वो कहती है कि अब तुमें इसके बारे में सब कुछ पता है तो Isabella की वो भेजने वाली थी Isabella भी इसके लिए excited हो जाती है जब अपने client से मिली तो client को भी बहुत ही अच्छा लगा था Isabella की assistant रानी उसे बहुत पसन करती थी उसके साथ time spend करना चाहती थी आज इनका presentation जल्दी हो कहा था तो गहती है कि हम dinner के लिए जा सकते है कुछ shopping कर सकते है पर Isabella ने उसे मना कर दिया Isabella कहा पर जाती है इस पर डानी ने नजर रखी तो डानी नोटिस करती है Isabella डग से मिल रही थी जो कि क्रिस्टिन का husband है उन दोनों में affair चल रहा था रात में दोनों intimate हो जाती है intimate होते वक्ट डग ने एक वीडियो भी shoot किया था इसके बाद हम देखते है कि Isabella फिर से Christian के अपास आ चुकी है client के साथ इन तीनों की meeting चल रही थी अगर सब कुछ ठीक हो तो जिसने ad create किया है उसे निई यॉक में जाने का chance मिलेगा इनकी client के साथ meeting बहुत ही अच्छी होती है पर Christian ने इस advertisement का पूरा credit ले लिया उसने Isabella के बारे में कुछ भी बात ही नहीं की Isabella उसे बुच्छ थी है कि तुमने ये क्यों किया Christian ने कहा कि एक game होता है इसमें आपको जब opportunity मिले तब आपको ले लेनी चाहिए आपको इसी तरीके से लोगों का potential यूज करना पड़ता है और तुम्हें क्या फरक पड़ता है Finally हमारी team जीच चुकी है ये एक teamwork है Isabella इस बात से upset थो थी पर इस बात को जाने देती है जब डानी को पता चला कि हुआ क्या है तो new ad लेकर वो Isabella के पास आई तो गहती है उन लोग को actual में पता ही नहीं कि तुम्हारा vision क्या था सारी चीज़े वो change कर रहे है इस बात को भी Isabella ignore कर देती है Next scene में हम देखते है कि आज रात Isabella और क्रिस्टिन ये दोने एक fashion show में आये हुए थे Isabella को एक shoes बहुत पसंद आये जो क्रिस्टिन उसके लिए buy कर लेती है अब इसके बाद ये दुनों party में जा रहे थे क्रिस्टिना गहती है तुम मुझे अपनी आप की याद दिला दियो मैं भी तुम्हारी तरह थी पर इसके बाद मेहनत करकर मैं इस मुकाम पर पहुच चुकी हूँ पारटी पर बहुचने के बाद क्रिस्टिना इसावेल को एक लाइंट से बात करने के लिए गया दिया उसने कहा कि अगर इस कलाइंट को तुम कनवर्ट कर पाओ तो इसका अकाउंट में तुमें दे दूँगे यह इसावेल के लिए एक बहुत ही अच्छया उपोजिनेटी थी इस पार्टी में क्रिस्टिन को एक आदमी ने अप्रोश किया वो आदमी बहुत ही ड्रंक था और पास्ट में क्रिस्टिन और उसमें अफेर था इस वज़े से वो आज रात भी उसे मिलना चाता था पर क्रिस्टिन गया दिया कि तुम ड्रंक हो, घर जाओ इस सारी बात डर्क ने देखी थी शायद यही रिजन है डर्क भी क्रिस्टिना पर चीट करता है क्रिस्टिना जब घर पर चले के तो डर्क और इसावेले दोनों एक साथ घर पर जाते है डर्क ने उसे कहा कि क्रिस्टिना जिस तरीके से लगती है उस तरीके से है नहीं वो बहुत ही डेंजर ऐसे है उसे लोगों के साथ खेल खेलना अच्छा लगता है आफिस में मिटिंग खतम हो जाने के बाद क्रिस्टिना इसावेला को रोक ले दिया वो गहती है कि मैंने तुमसे क्रेडिट शुरा लिया क्या अब भी तुम उससे नाराज हो प्लीज इस बात को जाने दो मैं तुम्हारे लिए बहुत ही केर करती हूँ वे तुमसे प्यार करती हूँ ये बात सुनकर इसावेला शौक होके वो उससे आई लव यू नहीं कहती क्रिस्टिना ने फिर उसे एक स्टोरी बता है वो कहती है मैं जब छोटी थी तो मेरी एक ट्वीन सिस्टर भी हुआ करती थी हम दोनों के बास एक छोटी सी बाइसिकल थी मेरी सिस्टर ये बहुत ही अच्छे से राइड करती थी और मैं हमेशा उसके पीछे रह जाती थी एक दिन मैंने डिसाइड गया कि मैं भी उसके आगे जाऊंगे वो बहुत इस्पेंड में थी पर अचानक से उसके सामने ट्रक आ गया मेरी ट्वीन सिस्टर ने मुझे बचाने के लिए मुझे आके डखल दिया और वो खुद इसके सामने आके उसकी इस एकसिड़न में डेथ हो गई थी इसके बाद मेरे पैरेंट्स ने मुझे कभी भी I love you नहीं का ये सब सुनकर इजावेला क्रिस्टिन को I love you कह देती है ये दोना एक दूसरे को हक करते है इजावेला ने क्रिस्टिन को सहारा दिया थोड़ी देर में यहाँ पर डग आयो क्रिस्टिन उसे बात करती है खहती है तुमने कमपनी से जो भी पैसे चुरा है ये सब कुछ तुम्हें आप वापस देने बढ़ेंगे हमारी न्यूयोर्क की ब्रैंच और तुम पकड़े जाओगे डग ने कहा कि मैं सारे पैसे वापस कर दूँगा मुझे सिर्फ एक दो मन चाहिए पर क्रिस्टिन इस बात के लिए मानने के लिए रेड़ी नहीं थी नेक्सीन में इसावेल को अपनी सेग्रेटरी से पता चला कि उसके आड बनने नहीं वाली है उसमें क्रिस्टिन ने बहुत सारे चेंजेस किये इस वज़े से क्लाइट को पसंद नहीं आ रही थी लिफ्ट में जब डर्क और इसावेला मिले तो डर्क उससे कहता है कि शायद क्रिस्टिन को हमारे बारे में पता है वो मुझसे बदला लेना चाहती है अब हम दोनों कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रख सकते है यहाँ लिफ्ट में उससे वो ब्रेक अप कर लेता है इन सारी बातों से इसावेल को गुष्सा आके है जो एड उसने क्रिट की थी इसे वो टेस्ट करना चाहती थी है तो डार्कली यूटूब पर डाल लेती है रात में अपनी एजनसी से उसे कॉल आया सिर्फ पाच गंटे में उसकी आड को 10 मिलियन व्यूज मिले थे क्लाइन्ट इस बात से बहुत ही खुश था नेक्स डे इन सब की मीटिंग होती है अब नियॉयॉक जाने के लिए क्रिस्टिन को छोड़कर वो इसावेल को चूज करते है इस बात से क्रिस्टिन को बुरा लगा इसावेल गयती है कि मुझे भी तुमारे जैसे ओपर्चुनिटी मिली और मैंने इसको पा लिया यह सिर्फ बिजनेस है डग आज इसावेला को बहुती मिस कर रहा था उसे कॉल कर गया क्रिस्टिन ने उसके साथ जो भी किया इसके बारे में सब कुछ उसे बता देता है कहता है कि वो बहुती डेंजरस है इसावेला ने कहा कि उसके बचपन में उसकी twin sister के साथ जो भी हुआ था इसी वज़े से शायद वो इस तरीके से tough है डग कहता है उसकी कोई भी twin sister नहीं है सिर्फ तुम्हारी सिंपती पाने के लिए तुम्हें कोई भी story बता रही थी इसावेला जब काम करे रही थी क्रिस्टिन उसे वीडियो कॉल करती है इसमें डग और इसावेला जो इंटिमेट हो रहे थे ये वीडियो इसावेला को दिखा दिया इस बात से वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई पार्किंग में अपनी गाड़ी को भी ठोग देती है वो बहुत रोई नेक्स डे डैनी इजावेला के पास है वो कहती है डग ने कंपनी से बहुत सारे पैसे चुराए थे शायद इसी वज़े से वो बहुत ही स्टेंजली बिहेव कर रहा था आज ओफिस के एक पार्टी है उसमें भी उसे वो इन्वाइट कर लेती है क्रिस्टिन ने सबसे कहा कि ओफिस में काम करते होग लोग बहुत ही अज़िव अज़िव शीज़े करते है अलग-अलग इंप्लाइस के सिकुरिटी फुटेज जो दिखा रही थी जैसे कि कुछ लोग क्लाइट की मिटिंग के बाद बहुत ही ज़ादा गुसा हो जाते है ये सारी क्लिप्स इसमें थी कल रात इसावेला ने गुसे में अपनी गाड़ी को ठोक दिया था वो वही रोने लग गई थी ये भी क्लिप उसने पूरे ओफिस के सामने दिखाई इसावेला को इंबेरस करना चाहती थी वो डिस्टब हो गई और थोड़ी सी जादव स्लिपिंग पिल वो ले ले दिया अगली दिन क्रिस्टिन ने इसावेला को अपने ओफिस में बुलाया वो गयती कि तुमने मुझे ऐसा कैसा इमेल बेजा इसमें लिखा है कि मैं कभी भी तुम्हें छोड़ूंगी ने मैं तुमसे रिवेंज लूंगी अक्च्वर में इमेल क्रिस्टिन ने इसावेला का कॉम्पिटर से खुद लिखा था अब वो उसे फायर करना चाहती थी इसावेला गुस्सा होकर क्रिस्टिन को किस कर ले थी कहती है तुम्हें तो यही चाहिए था वो उसे हमेशा के लिए फसाना चाहती थी इस सब बात डैनी ने सुन ली फिर क्रिस्टिन ने डैनी से बात की कहती है तुम्हें अब रिजाइन करना पड़ेगा डैनी कहती कि मैं ऐसा क्यों करूंगी कृष्टिना कहती कि अगर तुमने नहीं किया तुम्हें कहूंगी कि तुमने मुझे sexually assault किया है मैं यहां की boss हूँ, सब लोग मेरी बात मानेंगे डैनी इस बात से डिस्टब होगी आज रात क्रिस्टिना की हाबर पार्टी थी और इसावेला एक play दिखने के लिए गई इस पार्टी में ड्रंक होकर डर्क वहाँ पर बहुच जाता है सब के सामने तमाशा खड़ा करने की कोशिश करता है इस बात को क्रिस्टिन ने कंट्रोल कर लिया था अचानक से क्रिस्टिन की घर बर कोई मास्क लगा करा है और उसे हो मार देता है रात में इसावेला बहुत ही डर कर उठी उसे लगा कि यह सब उसका सपना है पर यह एक्च्छल में हुआ था उसके डोर पर नौक आई तो पुलीस की थी पुलीस को लगता है कि इसावेला ने सब कुछ किया है मर्डर सिन पर उसका स्कार्फ हुने मिला था आज रात इसावेला ने बहुत सारे स्लिपिंग बिल्स ली थी तो क्या बात कर रही थी उसे ही समझ में नहीं आ रहा था पुलीस को सारे सबोदी इसावेला के खिलाफ ही लगते है उसने उसे बहुत बार पूछा तो फाइनली इसावेला इसके लिए हा कह देती है क्या उसने ही मर्डर किया है सब कुछ हो जाने के बाद जब उसे होशा है तो वो डारेक्ली जेल में थी अपने लॉयर को कॉल करती है कहती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया जब मेरा कन्वेशन आप सब लोग ले रहे थे तो मैं बिल्स पे थी इस वाज़े से मैं कुछ भी बोल सकती थी उसने कहा कि इस डेट के बाद ही नेक्स डेए उसने मुझे बहुत ही जलील किया था अगर आपने सब लोगों से बात की तो वो भी कहेंगे कि क्रिस्टिना मुझे बरबात करना चाहती थी सिर्फ एक ही चीज़ मांग रही थी कहती है मुझे घर जाने दो वहाँ पर मैं सकार्फ ढूंड लूँगी फिर सब पुलीस वेगरा मिलकर फिर से इसकी इसकी इन्वेस्टिकेशन करती है क्रिस्टिना उस राद बैले देखने के लिए गई हुई थी वहाँ पर सीट की वज़े से कुछ लोगों से उसका जगड़ा हुआ था इस वज़े से ठेटर के एक इंप्लॉई को उसके बार में पता था इससे प्रूव होता है कि उस राद वो बैले देखने के लिए गई हुई थी जब वो स्कार्फ ढूंडने के लिए गए तो इसावेला स्कार्फ ढूंडने का बहुत कोशिश करती है पर ढूंड नहीं पाती है यहाँ पर पुलीस को एक फाइल मिली जिससे पता चलता है हिडग ने कमपनी से पैसे चुराए थे पुलीस इसावेल से कहते है तुमने इसके बारे में हमें बताया क्यों नहीं एक एविड़न्स है डग ने क्रिस्टिन को मारा हो सकता है इसावेला ने कहा कि वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा इस वज़े से मैंने तुम्हें बताया नहीं था इसावेला को फेसे जेल में डाल दिया गया था उसके सेक्रेटरी डानी उसे मिलने के लिए आई वो डानी से गहती है मेरा स्कार्प मेरे घर में ही है प्लीज उसे तुम ढून लो इसे मैं बस सकती हूँ ये डानी ढूनने के लिए कि उसे भी मिल नहीं रहा था पर उसके बाद ड्राय क्लिनिंग वाली घर पर आई वो इसे वाश करने के लिए लेकर गई थी अब सकार्प मिलने के बाद पुरा शक टर्क पर जाता है पुलिस ने उसके घर के तरह शिली गाड़ी में खुन से लटपद एस सकार्प उन मिलता है और ये सकार फटा हुआ भी था सारा मर्डर का ब्लेम ये डर्क पर आ जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि इसावेला फ्री होके इसका सेलिबरेशन वो डानी के साथ कर रही थी वो आज बहुत ही खुश थी ये दोनों मिलकर फिर से न्यू एड़ पर काम कर रहे थे तभी डानी उसे किस करने लग दिया इसावेला उसे दूर होके कहती कि तुम ये क्या कर रही हो हमारे बीस में कुछ भी नहीं है डानी इस बाद से डिस्टर होके कहती है मैंने तुमारे लिए क्या कुछ नहीं किया इसावेला ने उसे स्टिकली मना कर दिया डानी ने कहा कि मुझे बता है कि तुमने क्या किया है तुमारी ये जो स्लीपिंग पील से ये फेक है मैंने एक बाद इसे गल्दी से ले लिया था पर मुझे कुछ भी नहीं हुआ जिस रात क्रिस्टिन का मर्डर हुआ उस रात मैंने तुम पर नज़र रखी थी तुमने जान बुचकर बैले में फाइट की थी ताकि लोगों को लगे कि तुम वहाँ पर रही थी स्टोर में जाकर तुमारे पास जिस तरीके से सकाफ था उसे तरीके से और एक सकाफ तुम लेकर आई क्रिस्टिन के घर पर जाकर उसे तुमने मार दिया सकार्फ का एक पीस तुमने क्रिस्टिन के हाथ में रखा और दुसरा पीस ये डग के कार में सारा कुछ तुम्हारा पहले से ही प्लान था तुम्हें मर्डर करते होग मैंने रेकॉर्ड कर लिया था अगर तुम अब मेरी नहीं बनी तो मैं सारी रेकॉर्डिंग पुलिस ओफिसर को भीज दूँगी इसके बात एक सेकंड में इजावेला भी पलट गई वो भी डैनी से I love you कहती है ये दोनों फिर रिलेशन्शिप में आ गए थे नेकसेन में हम देखते है कि क्रिस्टिन का फ्यूनरल था इस फ्यूनरल पर उसकी ट्विन सिस्टर भी आई हुई थी जैसा डग ने इजावेला से कहा था क्रिस्टिन बहुत ही manability है और तुम्हें कुछ भी जूटी स्टोरी सुना रही है ये बात सही थी क्रिस्टिन की स्टेफ सिस्टर अब भी जिन्दा थी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको आज के स्पॉनसर के बारे में बताने चाहता हूँ इस वेबसाइट पर आप फ्री में लाइव मैचेस देख सकते हो स्पोर्स में बेटिंग करकर भी आप यहां से पैसे कमा सकते हो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है और टेल्स ये प्रोमो कोड भी आप यूज कर सकते हो लिंक या प्रोमो कोड से अगर आप साइन अप करते हो तो आप जो भी डिपोजिट करोगे उस पर 130% एक्स्टा बोनस आपको मिलेगा तो जाकर एक बार इस वेबसाइट को ज़रू चेक कीजिएगा मैं तो आपसे फ्री के मैचेस यहां पर ही देखूँगा फिर से वीडियो में आगे बढ़ते है एक रहाज जब डैनी और इजाबेला सोई हुए थे तो डैनी का उस सीक्रेट मोबाइल बजने लग जाता है इसी मोबाइल में उसने एविडेंस शुपाए हुआ था अगर इजाबेला को यह मोबाइल मिल जाता है तुसे डैनी के साथ नहीं रहना पड़ेगा इसे वो जल्दी से ढूलने लग जाती है पर डैनी और उसमें इस बात को लेकर फाइट हो गई इजाबेला ने गला खोटकर डैनी को मार डाला अपनी आखरी सास लेते हुए डैनी ने अपने पेर से सेंड बटन दबा दिया था एक लिए पुलिस आफिसर को चली गई हम देखते हैं कि क्रिस्टिन की सिस्टर इजाबेला के पास आए उसे गला घोटकर वो बेहोश कर देती है जब क्रिस्टिन को होश आया तो बहुत ही देर हो चुकी थी एक दूसरे को हर्ड करने की चक्कर में इन तीनों को भूगतना पड़ा इसे के साथ आज का वीडियों खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर देजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहता हूँ प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक नमुए के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे